सब्सक्राइब करें SIGMA YOUTH ENGINEERS चैनल को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप देख सकें हमारी लेटेस्ट इंजीनियरिंग वीडियोस सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल SIGMA YOUTH ENGINEERS पे। मेरा नाम है विपिन यादव और आज का जो वीडियो है इसमें हम डिस्कस करेंगे helical milling टेक्निक के बारे में। ये जो helical milling टेक्निक है ये बहुत ही एडवांस मिलिंग टेक्निक आती है और इसका यूज़ जो है हम एक्स्ट्रा मटेरियल रिमूवल के लिए यूज़ करते हैं। चाहे आप सर्कुलर मिलिंग हो, चाहे आपकी जो है स्क्वायर पॉकेट मिलिंग हो या फिर आपकी रेक्टेंगुलर पॉकेट मिलिंग हो, यहाँ पर अगर हमको प्लंज मिलिंग को अवॉइड करना है, ड्रिलिंग को अवॉइड करना है, बोरिंग ऑपरेशन को अवॉइड करना है और सिंगल ऑपरेशन में जो है हमको एक्स्ट्रा मटेरियल रिमूव करना है, तो हम इस टेक्निक का यूज़ करते हैं। ये बहुत ही सिंपल टेक्निक है और इसमें जो है हमको सिर्फ रैंप मिलिंग मेथड जो होता है उसका यूज़ करना होता है। ये जो ऑपरेशन है इसको हम helical milling तब बोलते हैं जब ये एक हेलिक्स की फॉर्म में जो है एक सर्कुलर डायमेंशन, यानी कि अगर आपको सर्कुलर होल बनाना है उसमें अगर ये अप्लाई करना है तो आपका ये helical milling ऑपरेशन कहलाता है। अगर ये आपको स्क्वायर पॉकेट में करना है या फिर आपको रेक्टेंगुलर पॉकेट में करना है तो ये हमारा रैंप मिलिंग मेथड कहलाता है। इसमें होता क्या है कि जब आप टूल को जो है एक सर्कुलर पाथ में मूव करते हैं तो एक सर्कुलर पाथ के अंदर जो है आप इसमें कंटिन्यूसली जो है डेप्थ भी देते हैं। ये जो ऑपरेशन है इसमें आपने देखा होगा कि जब हम थ्रेड मिलिंग ऑपरेशन करते हैं तब हमारा जो टूल है वो जब एक सर्कल कंप्लीट करता है तो वो अपनी पिच के अकॉर्डिंग जो है डाउन जाता है। तो ये जो मेथड है इसको हम जो है helical milling मेथड में यूज़ करते हैं। इसमें क्या होता है कि जब हम एक सर्कुलर राउंड लगाते हैं तो हमारा जो टूल है वो जो इनिशियल पोजीशन पर डेप्थ दी हुई थी उससे जो है नीचे चला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है एक हेलिकल फॉर्म में जो है हमारा टूल डाउन जाता है और मटेरियल रिमूव करता हुआ जो है जो नीचे की तरफ भागता है। तो यहाँ पर क्या है कि हमें बार-बार जो है प्लंज नहीं करना पड़ता, एक ये बेनिफिट होता है। दूसरा, साइकिल टाइम हमारा जो है सेव हो जाता है, यानी कि अगर हमको साइकिल टाइम सेव करना है और एक्स्ट्रा मटेरियल रिमूव करना है तो हम ये टेक्निक यूज़ करते हैं। दूसरा, इस ऑपरेशन का यूज़ आप सिर्फ उन मशीनों पे करना जिनकी जो पावर है वो कम से कम जो है 10 हॉर्स पावर या इससे ज़्यादा की है, ठीक है। इससे कम हॉर्स पावर की जिनके अंदर मोटर्स लगी हुई हैं, जैसे कि 5 हॉर्स पावर की मोटर्स लगी होती हैं, उनके अंदर क्या है कि ये जो लोड है वो स्पिंडल के ऊपर आता है, ठीक है, और स्पिंडल वियर जो है आपका जल्दी होना स्टार्ट हो जाता है।
तो ये जो टेक्निक है इसका यूज़ आपको उन मशीनों में करना है जिनकी मोटर की जो हॉर्स पावर है वो 10 एचपी से ज़्यादा की है, ठीक है, और स्पिंडल की क्वालिटी बेटर होनी चाहिए। यहाँ पर जो है इसमें लोड पड़ता है मशीन के स्पिंडल पे, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि इस टेक्निक का यूज़ हमको उन मशीन्स में ही करना है जिनकी मोटर की जो कैपेसिटी है वो 10 हॉर्स पावर से ज़्यादा की है, ठीक है। दूसरा, इसमें जो टूल यूज़ करना है, आप जब टूल यूज़ करेंगे तो उसके जो है एज पे लोड आता है, तो आपको जो है एंड मिल यूज़ करना है या फिर आप जो है शोल्डर मिल जो होती है वो आप यूज़ कर सकते हैं। शोल्डर मिल जो है आपको सिंगल स्टेज वाली भी मिलती है, डबल स्टेज वाली भी मिलती है, फोर स्टेज वाली भी मिलती है, ठीक है। तो आप जो है अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो है आप अपनी शोल्डर मिल को सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और एंड मिल जो है आप यूज़ कर सकते हैं इसमें बहुत आराम से, ठीक है। अगर आपको जो है एक छोटे डायमेंशन का जो है होल करना है, आप अगर आपको बड़ा होल आपको कट करना है तो आप जो है शोल्डर मिल कटर का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो helical milling की जो टेक्निक है इसको समझाने की कोशिश की है हमारी टीम के मेंबर्स ने, तो वो आप यहाँ पर इस वीडियो में पूरा डिटेल में समझिएगा। इसके बाद हम जो है एक दो वीडियो और बनाएंगे, इसके प्रैक्टिकल वीडियो भी बनाएंगे, जिससे कि आप जो है इस टेक्निक का यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी टेक्निक है और इंडस्ट्री के अंदर जो है ये सबसे ज़्यादा यूज़ की जाती है। तो चलिए फिर आप जो है ये वीडियो पूरा देखिए आराम से और समझिए इस टेक्निक का कैसे आपको यूज़ करना है।
हेलो गाइस, मैं दीपक वर्मा और आज हम बात करने वाले हैं रैंप सर्कुलर मिलिंग की या स्पायरल कटिंग की। तो फ्रेंड, स्पायरल कटिंग होती क्या है? जैसा कि फ्रेंड आपको दिख रहा है, अगर हम नहीं चाहते कि हमारा टूल जल्दी डैमेज हो और हमको अगर सर्कुलर पॉकेट काटनी है तो हम क्या करते हैं, हम कुछ इस टाइप के स्पायरल में अपने टूल को मूव करते हैं, जिससे हमारा काम भी हो जाए और हमारे टूल की लाइफ भी बनी रहे। ठीक है फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाता हूँ कैसा इसका सरफेस होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो टूल पाथ होगा कुछ इस टाइप का शो हो रहा है, आपको देख सकते हो फ्रेंड। तो हमारा टूल एक सिंपल सर्कल में कटिंग करके बार बार प्लंज इन प्लंज आउट नहीं करेगा, एक बार प्लंज करते हुए काटते हुए चला जाएगा और इससे हमको सर्कुलर पॉकेट मिल जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं इसके प्रोग्राम की, आपको इसके प्रोग्राम को कैसे बनाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसके लिए एक सब प्रोग्राम और एक मेन प्रोग्राम बना रखा है। सब प्रोग्राम में क्या है, हम सिर्फ एक स्टेप को दोहराएंगे, मीन्स मेरा टूल यहाँ से चलना स्टार्ट करके और बस एक बार पूरे इसको पूरा करने के लिए जो प्रोग्राम होगा वो होगा मेरा पहला सब प्रोग्राम। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं मेरा पहला सब प्रोग्राम। तो फ्रेंड, मेरा पहला सब प्रोग्राम कुछ इस टाइप का है, O double zero double six, ये मेरे प्रोग्राम का नंबर है। एन वन मेरा सीक्वेंस नंबर, जी नाइन्टी वन इसको मैंने यूज़ किया है जिससे मेरा टूल हमेशा इंक्रीमेंटल कोऑर्डिनेट में चले। मीन्स जब भी ये प्रोग्राम लागू होगा तो मेरा टूल ऑटोमेटिकली इंक्रीमेंटल में काम करने लग जाएगा। आगे है मेरा G zero three X minus twenty Y zero Z minus five point five R ten और एफ टू फिफ्टी।
तो फ्रेंड माइनस ट्वेंटी क्या है, मुझे एक्स में माइनस ट्वेंटी तक जाना है। टूल यहाँ पर था लेकिन यहाँ से मूव करते हुए माइनस ट्वेंटी तक जाएगा। टेन डिस्टेंस ये और टेन डिस्टेंस ये, मैं आपको दिखाता हूँ ऑटोकैड में ड्रॉ करके। लाइक फ्रेंड मान लीजिए मेरे पास क्या है, एक सर्कल है ट्वेंटी डाया का, ठीक है फ्रेंड्स, मेरे पास एक सर्कल है ट्वेंटी डाया का। तो फ्रेंड मान लो मेरा टूल पहले इस पोजीशन पर था, मेरा टूल पहले इस पोजीशन पर था, लेकिन हम बात कर रहे हैं इंक्रीमेंटल कोऑर्डिनेट की, तो इसलिए मेरा टूल यहाँ से चलना स्टार्ट कर कर जी जीरो थ्री से जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा। क्या बात समझ में आ रही है? तो फ्रेंड यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी हो गई मेरी, ट्वेंटी, इसलिए फ्रेंड मैंने ट्वेंटी डिस्टेंस लेकर चली थी। तो मेरा एक्स में कहाँ चला जाएगा, एक्स में जाएगा मेरा माइनस ट्वेंटी पर, वाई में ज़ीरो। वाई में ज़ीरो क्यों? बिकॉज वाई में कोई भी मूवमेंट मेरी नहीं हो रही है। जेड माइनस के पॉइंट फाइव, फ्रेंड मैं चाहता हूँ मीन्स मेरा टूल हाफ रोटेशन में, मेरा टूल यहाँ से लेकर यहाँ तक के हाफ रोटेशन में पॉइंट फाइव एम एम नीचे चला जाए जेड में, इसलिए मैंने पॉइंट फाइव यूज़ कर रखा है। अगेन फ्रेंड हम देखते हैं हमारा सेकंड जो मेरी लाइन आती है वो आती है G zero three X twenty Y zero Z minus zero point five और आर टेन। मीन्स फ्रेंड्स मेरा टूल यहाँ पर था, अब मेरा टूल अगेन मूवमेंट करता हुआ वापस इस पोजीशन पर आ जाएगा। अगेन फ्रेंड मैंने जेड में पॉइंट फाइव दे रखा है तो मेरा टूल पॉइंट फाइव एम एम नीचे चला जाएगा। मतलब फ्रेंड मैंने एक सर्कुलर में अपने टूल को मूव करके एक एम एम की कटिंग कर ली है। तो फ्रेंड ये मेरा पहला सब प्रोग्राम पूरा हो चुका है। बात करूंगा मेरे मेन प्रोग्राम की, जो मेरा मेन प्रोग्राम होगा। तो फ्रेंड मेन प्रोग्राम में पहली हमारी लाइन आती है O double zero sixty five. Again ये मेरे मेन प्रोग्राम का नंबर है। अगेन जी सेवनटीन में यूज़ करता हूँ एक्स वाई प्लेन के लिए, जी ट्वेंटी वन में यूज़ करता हूँ यूनिट सिस्टम किस में लेने के लिए, मैट्रिक में। जी फोर्टी में यूज़ करता हूँ अगर मैंने कोई भी टूल डाया रेडियस कंपनसेशन ले रखी है पहले तो ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाए। अगेन मैं जी फोर्टी नाइन यूज़ करता हूँ अगर मैंने कोई टूल हाइट कंपनसेशन ले रखी है तो उसे कैंसिल करने के। जी फिफ्टीन अगर मैंने कोई भी पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम यूज़ कर रखा था अपने लास्ट प्रोग्राम में तो उसको कैंसिल करने के लिए। जी नाइन्टी मेरे एब्सोल्यूट प्रोग्राम के लिए। नेक्स्ट मेरा आता है G fifty four Z hundred, means मैं चाहता हूँ मेरा टूल जी फिफ्टी फोर कोऑर्डिनेट वाला सिस्टम यूज़ करे और जेड हंड्रेड हाइट पर चला जाए। अगेन फ्रेंड मैं करता हूँ T zero one M zero six, means मैंने टूल नंबर वन को कॉल किया और एम जीरो सिक्स से टूल चेंज का हमने कोड यूज़ कर लिया। आगे फ्रेंड मेरा है M zero three S twelve hundred, means मैं चाहता हूँ मेरा स्पिंडल क्लॉक वाइज डायरेक्शन में रोटेशन स्टार्ट करे कितनी स्पीड से, ट्वेल्व हंड्रेड आर पी एम से। ओके फ्रेंड चलिए नेक्स्ट है मेरा G forty one D one, means मैंने टूल नोज कंपनसेशन रेडियस लगा दिया है, कौन सा वाला, डी वन वाला। ठीक है फ्रेंड चलिए अगेन मेरा कोड क्या है, G zero zero X ten Y zero Z two point zero. Means मैं अपने टूल को मूव करके इस पॉइंट पर लेके आ गया हूँ। मैं अपने टूल को इस पॉइंट पर मूव लेके आ गया हूँ। फ्रेंड याद रखना, जो भी मैंने यहाँ पर वर्क ऑफसेट ले रखा है वो इस सर्कल के सेंटर में ले रखा होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ मशीन में। देखिए फ्रेंड, तो ये जो मेरा टूल था, ये जो मेरा वर्क पीस था पूरा, इस पर क्लिक करते हैं। देखिए तो मैंने अपने वर्क पीस के सेंटर में अपना वर्क ऑफसेट ले रखा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसलिए यहाँ पर जो भी हम जाएंगे प्लस में एक्स आएगा और यहाँ से वापस इस डायरेक्शन में जाएंगे तो हमारा नेगेटिव में एक्स आएगा। चलिए हम बात करते हैं कहाँ पर थे हम, इस पर। तो फ्रेंड मैंने अपने टूल को लिया है G zero X ten Y zero Z two point zero. Friend मैंने मतलब अपने टूल को दो एम एम ऊपर रखा है। क्यों फ्रेंड? जिससे मेरी फिनिशिंग अच्छी है और टूल के टकराने के चांसेस बिल्कुल भी नेग्लिजिबल हो जाएं। अगेन फ्रेंड मेरा नेक्स्ट कोड, फ्रेंड्स मेरी नेक्स्ट लाइन है M ninety eight P twelve double zero double six. तो फ्रेंड हम एम नाइन्टी एट यूज़ करते हैं अगर हमें कोई भी प्रोग्राम में किसी सब प्रोग्राम को कॉल करना है। तो सब प्रोग्राम के लिए हमारा कोड हो गया एम नाइन्टी एट। आगे मैंने यूज़ कर रखा है पी ट्वेल्व। फ्रेंड ट्वेल्व हम यूज़ करते हैं, हमको कितने नंबर वाइज अपने सब प्रोग्राम को रिपीट करना है। तो फ्रेंड जैसा देख सकते हो मैंने ट्वेल्व लिया है। क्यों? मुझे टेन एम एम का होल करना है। मेरे एक सब प्रोग्राम से मुझे एक एम एम की कटिंग मिल रही थी। तो ट्वेल्व सब प्रोग्राम रन करने का मतलब है मुझे ट्वेल्व एम एम की कटिंग मिलेगी टेन एम एम की वर्क पीस के अंदर, और दो एम एम जो मैंने टूल को अपने ऊपर रख रखा था टू एम एम उसके लिए है। ओके फ्रेंड, चलिए आगे है मेरा double zero double six. Friend ये आपके सब प्रोग्राम का नंबर होता है। जैसा आप जानते हो मेरा सब प्रोग्राम था O double zero double six, इसलिए मैंने यहाँ पर double zero double six use कर रखा है। आगे फ्रेंड मेरी नेक्स्ट लाइन है G zero three I minus ten J zero. जैसा कि फ्रेंड आप जानते हो स्पायरल फिनिशिंग हम यूज़ कर रहे हैं। स्पायरल फिनिशिंग या स्पायरल ramp milling का दिक्कत क्या है, इसकी जो नीचे वाली लाइन होती है इसमें आपको फ्लैट सरफेस नहीं मिलता है। मीन्स आपको फ्लैट सरफेस ना मिलकर एक इंक्लाइन सरफेस मिलेगा। इसी इंक्लाइन सरफेस को फ्लैट करने के लिए मैंने एक बार टूल को नीचे घुमाया है जी जीरो थ्री से। ओके फ्रेंड्स, अगेन मेरा नेक्स्ट लाइन है जी जीरो जेड हंड्रेड। मीन्स मैं अपने टूल को जी जीरो मतलब रैपिड पोजीशन, रैपिड ट्रैवल से जेड हंड्रेड पोजीशन पर ले जाऊंगा। आगे मेरा है एम जीरो नाइन। तो फ्रेंड ये कूलेंट ऑफ के लिए है, आप चाहो तो यूज़ करो, चाहो तो यूज़ मत करो। आगे मेरा आता है एम जीरो फाइव। इससे मैंने अपने स्पिंडल को स्टॉप कर दिया और एम थर्टी से मैंने अपने सब मतलब प्रोग्राम को एंड कर दिया। चलिए फ्रेंड हम मशीन के अंदर आते हैं और हम दोबारा से देखते हैं कि मीन्स कैसे हमको अपने प्रोग्राम को इंसर्ट करना है और कैसे सब कुछ करना है। तो फ्रेंड ये जो मेरे दोनों सब प्रोग्राम और प्रोग्राम थे इनको मैंने एक नोटपैड फाइल में सेव कर रखा है, तो मैं इनको डायरेक्टली इंसर्ट कर सकता हूँ। इंसर्ट कैसे करना है आपको, आपको पहले इमरजेंसी बटन को ऑन कर देना है, प्रोग्राम में आना है और एडिट मोड पर या फिर ऑटो मोड पर आ जाना है। एडिट मोड पर आकर आप पहले सॉरी इमरजेंसी को ऑन करना है, एडिट मोड पर आकर आप सर्च कर लोगे। मेरा पहला प्रोग्राम था ओ डबल ज़ीरो डबल सिक्स। ठीक है फ्रेंड, मैं इसको सर्च करता हूँ। देखिए फ्रेंड, मैंने अपना प्रोग्राम पहले से ही इंसर्ट कर रखा है, लेकिन अगर आप इंसर्ट करना नहीं जानते तो चलिए पढ़ लेते हैं। हमको फाइल्स में जाना है, ओपन पर क्लिक करना है और जहाँ भी आपका प्रोग्राम रखा हो आप उस फोल्डर के अंदर आ जाएंगे। तो फ्रेंड मेरा ये स्पायरल फिनिशिंग के अंदर प्रोग्राम था, लेकिन फ्रेंड आपको वो फाइल यहाँ पर शो नहीं होगी। क्यों? क्योंकि आपकी फाइल थी टेक्स्ट फॉर्मेट में, इसलिए आप यहाँ पर आकर एनसी कोड फाइल्स इस पर क्लिक कर लोगे। तो देखिए फ्रेंड, जैसे ही आप क्लिक करते हो आपकी फाइल शो हो जाती है। अब फ्रेंड जिस भी नाम से आपने फाइल सेव कर रखी है आप उस फाइल को सेलेक्ट करोगे और ओपन कर लोगे तो फ्रेंड आपके कोड्स ऑटोमेटिकली इंसर्ट हो जाएंगे। अगेन फ्रेंड मेरा नेक्स्ट मेन प्रोग्राम था तो मैं डायरेक्टरी में आता हूँ ओ डबल ज़ीरो सिक्स फाइव, ये मेरा मेन प्रोग्राम होने वाला है। इसको मैंने भी ऑलरेडी इंसर्ट कर रखा है। चलिए मैं फाइल पे आता हूँ, ओपन पर आता हूँ, ओ डबल ज़ीरो सिक्स फाइव को देखो फ्रेंड, जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पर आपका प्रोग्राम शो हो जाता है। ओपन करोगे आप, आपका प्रोग्राम आ चुका है। तो फ्रेंड हमारा प्रोग्राम आ चुका है। अब सेकंड हम बात करेंगे टूल सेट, हमको टूल कौन सा लेना है। तो फ्रेंड इसके लिए मैं टूल यूज़ कर रहा हूँ, मेरा 12 एम एम का एंड मिल है जिसकी लेंथ मैंने 120 ले रखी है। ओके फ्रेंड्स, आपको ऐड इनटू मैगजीन करना है। हम इसको टूल स्टेशन वन पर माउंट करते हैं। अगेन मैं इसको स्पिंडल में माउंट कर लेता हूं। तो देखिए यहाँ पे हमारा टूल माउंट हो रहा है स्पिंडल के अंदर। अगेन आपको ओके कर देना है जैसे ही आपका टूल माउंट हो जाए। आगे फ्रेंड सब क्या करना है आपको, अगर आपको वर्क पीस क्लैंप मीन्स आपको वर्क पीस चेक करना है तो वर्क पीस पर आएंगे। तो फ्रेंड मेरा वर्क पीस था हंड्रेड बाई हंड्रेड का और मेरी हाइट थी फोर्टी की। ओके फ्रेंड्स, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट हम बात करेंगे वर्क पीस क्लैंप की, मीन्स आपको क्लैंप कैसे करना है, स्टेप क्लैंप करना है, एज क्लैंप करना है या वाइस क्लैंप करना है। तो फ्रेंड मैंने यहाँ पर वाइस क्लैंप कर रखा है और अपने जो ऑब्जेक्ट है मैंने उसको फिफ्टीन एम एम ऊपर रखा है, ऊपर कर देता हूँ। ओके, नेक्स्ट हम बात करते हैं रैपिड पोजीशन की। तो मैं चाहता हूँ सेंटर ऑफसेट लेना, तो मैं सेंटर पर क्लिक करूँगा और ओके कर दूंगा। चलिए ऑफसेट सेटिंग में आते हैं और वर्क ऑफसेट सेटिंग में आते हैं। पहले आपको एक्स ज़ीरो टाइप करना है, देन मेज़र कर देना है, वाई ज़ीरो टाइप करना है, देन मेज़र कर देना है, जेड ज़ीरो टाइप करना है, देन मेज़र कर देना है। तो मीन्स फ्रेंड हमने अपने ऑफसेट ले लिए हैं। फ्रेंड याद रखना, इसके अलावा आपकी किसी भी जी फिफ्टी फोर इस वाले में, G fifty five, G fifty six किसी में भी कुछ भी कोऑर्डिनेट ना हो, वरना आपको प्रॉब्लम हो सकती है। आगे हम बात करेंगे ऑफसेट की। फ्रेंड आपने देखा था हमने प्रोग्राम के अंदर जी फोर्टी वन डी वन का यूज़ कर रखा है, तो हमको डी वन हमको यहाँ पर देना पड़ेगा। मेरा डी वन ट्वेल्व था तो टेन ऑलरेडी है, मैं टू लिख के इनपुट कर देता हूँ प्लस इनपुट, तो मेरा यहाँ पर ट्वेल्व एम एम का डाया फीड हो चुका है डी वन के अंदर। तो फ्रेंड हमारी ऑफसेट सेटिंग पूरी हो चुकी है। चलिए फ्रेंड अब हम क्या करेंगे, रेफरेंस। तो हम रेफरेंस टैब को प्रेस करते हैं। पहले हम रेफरेंस देंगे जेड में, जिससे हमारा टूल जेड में वापस चला जाए।
ओके फ्रेंड, अब हम रेफरेंस देंगे बाई में, तो हमारा टूल वाई में रेफरेंस ले लेगा। और फ्रेंड अब हम रेफरेंस देंगे एक्स में, तो हमारा एक्स में रेफरेंस ले लेगा। ओके फ्रेंड्स, तो हमने तीनों डायरेक्शन में रेफरेंस ले रखा है। अब हम ऑटो मोड में आते हैं और अपनी मशीन को ऑन कर देते हैं। तो फ्रेंड अब ये कटिंग करना स्टार्ट कर देगा। आपको दिखा देता हूँ कटिंग कैसे कर रहा है। देखिए फ्रेंड, आप देख सकते हो ये मेरा कटिंग करना स्टार्ट कर चुका है टूल। ये स्लोली स्लोली बिकॉज मैंने इसकी स्पीड को कम कर रखा है जिससे आपको प्रॉपर दिख सके कि कैसे कटिंग कर रहा है। तो देखिए फ्रेंड, ये काटते हुए नीचे जाएगा। अब इसने प्लंज करना स्टार्ट कर दिया और हर प्लंजिंग पे ये नीचे जाता जा रहा है। मीन्स आपको प्लंज आउट या प्लंजिंग वाला काम यहाँ पर नहीं करना पड़ेगा। इससे आपके टूल की लाइफ अच्छी हो जाती है, प्लस आपको फिनिशिंग भी अच्छी मिलती है। और फ्रेंड इसे हम बोलते हैं रैंप मिलिंग, या इसे आप अगर आपको किसी सर्कुलर फेस है या फिर किसी रेक्टेंगुलर फेस की फिनिशिंग करनी है तब भी हम रैंप मतलब स्पायरल फिनिशिंग का यूज़ कर सकते हैं। ओके फ्रेंड, देखिए हमारा थर्ड कट लग रहा है, आई थिंक फोर्थ कट हो गया, सॉरी फ्रेंड्स। चलिए अगेन यहाँ पर कंप्लीट हो गया। अगेन दोबारा से हमारा सब प्रोग्राम रन होगा, देखिए। और फ्रेंड याद रखना, हर मतलब मैंने सब प्रोग्राम दो लाइन में बना रखा है क्योंकि मैंने यहाँ पर रेडियस दी है। अगर आप रेडियस नहीं देते तो फिर आप आई जी का यूज़ कर सकते हो। आपको जैसा पता है अगर हम रेडियस देते हैं तो हम सिर्फ 180 डिग्री तक ही अपने जी जीरो थ्री या जी जीरो टू से मूवमेंट करा सकते हैं। अगर आपको 180 डिग्री एंगल से ज़्यादा की मूवमेंट करानी है तो वहाँ पर आपको आई जी का यूज़ करना पड़ेगा। अगेन मैंने यहाँ पर रेडियस का यूज़ किया है, इसलिए मैंने 180 की पहली लाइन यूज़ किया और सेकंड लाइन में मैंने 180 की कटिंग की है। तो देखिए फ्रेंड्स, बस कटिंग हो रही है अपनी, देखते हैं बस ऑलमोस्ट होने ही वाली होगी। देखिए फ्रेंड, अब हमारा जी जीरो थ्री हमने एक बार कटिंग किया और हमारा हमको फेस प्राप्त हो चुका है। तो फ्रेंड अगर आपको कुछ इस टाइप की कटिंग करनी है तो आप रैंप मिलिंग कह सकते हो, स्पायरल फिनिशिंग कह सकते हो या स्पायरल मिलिंग कह सकते हो, जो भी आपको कहना हो आप इसका यूज़ कर सकते हो। आगे फ्रेंड हम बात करने वाले हैं, मेरा जो नेक्स्ट लेक्चर होगा फ्रेंड वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा, बिकॉज आज तक शायद ही किसी ने आपको इसके अंदर आपको किसी ने थ्री डी मिलिंग सिखाई हो, लेकिन थ्री डी मिलिंग में मैं आपको सिखाऊंगा अगर आपको किसी कॉन टाइप की शेप की रेडियल फिनिशिंग करनी है वो भी मैनुअल प्रोग्रामिंग से, तो आप कैसे करोगे। तो नेक्स्ट ट्यूटोरियल का वेट कीजिए, हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। ओके फ्रेंड, जब तक आप वीडियो को लाइक कर दें और वीडियो को शेयर कर दें। Thank you friends.